Hello everyone, good evening, कैसे हो आप सभी लोग? Welcome to GATE Adda247, this is Rehan Ahmed. चलिए आज के इस वीडियो में हम यहाँ पर जो सीरीज जो चल रही थी हमारे पास that is Kurukshetra series, यहाँ पर हम लोग structural engineering के बेस्ट क्वेश्चन हम यहाँ पर सॉल्व कर रहे थे। कंबाइंड यहाँ पर हमने सब्जेक्ट लिया था structural engineering की, जहाँ पर अगर बात करूँ तो सॉम के भी क्वेश्चन हैं, structural analysis के भी क्वेश्चन है, आरसीसी और स्टील के भी क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो इसके ना प्रॉपर मैंने प्लेलिस्ट भी बनाया, आप सभी लोग जाके हमारा जो चैनल है that is GATE Adda247, उसमें जाके आप लोग देखेगा तो प्लेलिस्ट में आपके पास प्रॉपर आपके पास वीडियो भी रहेंगे। अगर आप लोग structural engineering के कुछ क्वेश्चंस यहाँ पर प्रैक्टिस करना चाहते हैं जो कि कंसेप्ट वहाँ से आप लोग समझना चाहते हैं, तो सभी लोग जाके इसकी प्लेलिस्ट जरूर से देखिएगा। वहाँ पर जितने भी क्वेश्चन है सभी को एक बार वहाँ पर आप लोग देखिएगा, आप लोग को समझ में आ रहे हैं कि नहीं आ रहे। और अगर अच्छा लगेगा तो प्लीज़ को कमेंट, लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। तो आप यहाँ पर देखोगे कि हमारे पास इस सीरीज में हम यहाँ पर structural engineering के बेस्ट क्वेश्चन हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। और जितने भी स्टूडेंट यहाँ पर Paid Batch में एनरोल करना चाहते हैं सभी लोग को बताना चाहता हूँ मैं, यहाँ पर बैच ई यहाँ पर ऑलरेडी स्टार्ट हो गया है आज से। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो हम यहाँ पर आरसीसी हम यहाँ पर स्टार्ट किए, ठीक है। बैच ई में अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर हमने आरसीसी हमने यहाँ पर स्टार्ट किया है। हमने टारगेट किया कि अक्टूबर एंड तक यहाँ पर हम सिलेबस को काफ़ी अच्छे लेवल पे रैप अप कर देंगे। सारे जितने भी सब्जेक्ट्स हैं सारे सब्जेक्ट्स हम यहाँ पर काफ़ी अच्छे लेवल पे हम यहाँ पर इसको कंप्लीट कर देंगे। तो जितने भी स्टूडेंट हमारे साथ गेट की जर्नी में आगे बढ़ना चाहते हैं, that is GATE 2023 या फिर 24 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, सभी लोग जाके एनरोल कर सकते हैं इस बैच में। इस बैच में हम लोग ने रीइंफोर्स सीमेंट कॉन्क्रीट हमने यहाँ पर स्टार्ट किया और ये आज से ही यहाँ पर स्टार्ट हुआ है। तो यूट्यूब से अगर आप लोग पढ़ रहे हो तो that's good, but paid batch के अलग यहाँ पर आप लोग को डिसिप्लिन आप लोग को देखने को मिलेगा, अलग कंटेंट आपको वहाँ पर देखने को मिलेगा और काफ़ी अच्छे लेवल पर हर एक टॉपिक को वहाँ पर काफ़ी प्रिसाइज वे में, डिसिप्लिन वे में यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं उसको हम वहाँ पर कंप्लीट कराते हैं, ठीक है। और ये मेरा कोड है that is Y501। इस कोड को अगर आप यूज़ करोगे तो आपको मैक्सिमम जितना डिस्काउंट आपको वहाँ पर मिल पाएगा वो वाला डिस्काउंट आपको वहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। और जितने भी स्टूडेंट यहाँ पर आ, हमारे चैनल को यहाँ पर सब्सक्राइब नहीं किया सभी लोग जाके सब्सक्राइब कर लीजिएगा, that is GATE Adda247। यहाँ पर आपको डेली आपको यहाँ पर टेक्निकल वीडियोस आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे और आप लोग यहाँ पर बेल आइकन भी आप लोग प्रेस कर लेंगे ताकि कोई भी आप लोग से यहाँ पर वीडियो छूटे ना, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन के बारे में बात करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन में अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि हमारे पास ये हमारे पास क्या है, एक हमारे पास ओवरहैंग बीम आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, मतलब क्यू एस हमारे पास एक सपोर्ट है और दोनों एंड से आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर आपको ओवरहैंग बीम आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। ये हमारे पास GATE 2020 में यहाँ पर ये पूछा गया था, ठीक है। GATE 2020 में ये वाला क्वेश्चन आया था। सभी लोग सभी लोग अगर मैं बात करूँ तो ये वाले क्वेश्चन को क्या कर सकते हैं आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। चलो तो क्वेश्चन में क्या बोला गया हमारे पास कि ये हमारे पास एक बीम है और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटेड लोड लगा हुआ है कितने का, that is.
फिफ्टी किलो न्यूटन पर मीटर का, और बोल रहा है कि कोई भी पोजीशन यहाँ पर आप एक्वायर कर सकते हो। आप चाहो तो उसको सिर्फ यहीं पर रखो, आप चाहो तो पूरा रखो, आप चाहो तो क्यू से आर रखो, एस से टी रखो, कहीं पर भी आप इसको यूडीएल क्या कर सकते हैं, आप वहां पर इसके ऊपर इंपोज कर सकते हैं। बोला गया मैक्सिमम नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट आपको निकालना है that occurs at the point R. ठीक है, पॉइंट are कौन सा हमारे पास, ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला जो पॉइंट आपको देखने को मिल रहा है, इस पॉइंट में आपको यहाँ पर मैक्सिमम नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना रहेगा। ठीक है, मैक्सिमम नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना रहेगा। तो सभी लोग यहाँ पर देखेंगे कि इस क्वेश्चन को हम यहाँ पर किस वजह से डील करेंगे। तो सभी लोग सभी लोग यहाँ पर इस क्वेश्चन को काफी अच्छे लेवल पे यहाँ पर नोट डाउन कर लीजिए। सारे स्टूडेंट यहाँ पर इस क्वेश्चन को काफी अच्छे लेवल पे नोट डाउन कर लीजिए। हम यहाँ पर देखेंगे कि इस क्वेश्चन को हम यहाँ पर कितने खूबसूरत खूबसूरती से हम यहाँ पर इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ठीक है, कितने अच्छे लेवल पे हम यहाँ पर इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। I hope सभी लोगों ने ये वाला क्वेश्चन यहाँ पर देख लिया होगा, सभी लोगों ने ये वाला क्वेश्चन यहाँ पर रीड कर लिया होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पर इस क्वेश्चन को। इस क्वेश्चन को हम यहाँ पर डिस्कस करना हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। ठीक है, चलिए, तो यहाँ पर क्वेश्चन में क्या बोला गया हमारे पास, क्वेश्चन में हमें बोला गया है, क्वेश्चन के बारे में बात कर रहा हूँ तो क्वेश्चन में बोला गया हमारे पास एक बीम है जो कि कैसी हमारे पास सिंपली सपोर्टेड बीम है और दोनों साइड्स हमारे पास क्या है यहाँ पर ओवरहैंग आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। ठीक है, चलिए, तो एक बीम मैं यहाँ पर बना रहा हूँ, एक बीम मैंने यहाँ पर बनाया। ठीक है, एक्सप्लेनेशन मैं यहाँ पर दे रहा हूँ इसका, सभी लोग यहाँ पर नोट डाउन करेंगे इस एक्सप्लेनेशन को। तो यहाँ पर हमारे पास ये क्या हमारे पास, this are the two supports है ना, ये क्या हमारे पास दो सपोर्ट आपको यहाँ पर देखने को मिला। और मैं बोल रहा हूँ हमारे पास, इसको मैं बोल रहा हूँ कि ये वाला पॉइंट क्या हमारे पास, this is P Q R S and T. ठीक है, मैं बोल रहा हूँ हमारे पास this point is P, this point is Q, बीच में कहीं पर आर आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, एस एंड टी। ठीक है, डिस्टेंस कितना हमारे पास, डिस्टेंस हमारे पास this is 1.5 metre, this is 3 metre, this is 2 metre and this is also 1.5 metre आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। ठीक है, यहाँ पर बोला है हमें यहाँ पर maximum maximum negative bending moment आपको निकालना है, कौन से पॉइंट पे आपको यहाँ पर आर में आपको यहाँ पर निकालना रहेगा। मैक्सिमम नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट आपको निकालना है, किस पॉइंट पे आपको यहाँ पर आर में आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना रहेगा। ठीक है, मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट आपको निकालना है नेगेटिव, कौन से पॉइंट पे, आर पे आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो सभी लोगों को मैं बता दूं कि यहाँ पर ओवरहैंग बीम का यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इसका आईएलडी बनाना पड़ेगा। What do you mean by ILD? ILD is nothing much, it is nothing but हमारे पास क्या है, that is influence line diagram. Influence line diagram हमें यहाँ पर बेंडिंग मोमेंट एट आर के लिए हमें यहाँ पर आईएलडी किसके लिए बनाना पड़ेगा, हमें यहाँ पर बेंडिंग मोमेंट एट कौन से पॉइंट के लिए हमारे पास आर पॉइंट के लिए हमें यहाँ पर आईएलडी बनाना पड़ेगा। अब आईएलडी हम यहाँ पर कैसे बनाते हैं, सभी लोग यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। अगर मैं सिर्फ इतना पोर्शन अगर मैं कंसिडर करूँ, ठीक है, just give me a moment, हो जा भाई, ठीक।
चलो मैं बोल रहा हूँ अगर मैं सिर्फ इतना पोर्शन यहाँ पर मैं कंसिडर करूँ दैट इज क्यू से लेकर एस, तो हमारे पास क्या दिख रहा है यहाँ पर एक सिंपली सपोर्टेड हमें यहाँ पर बीम आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अगर मैं बेंडिंग मोमेंट एट आर के बारे में बात कर रहा हूँ तो ये बेंडिंग मोमेंट एट आर हमारे पास जो ऑर्डिनेट हमें यहाँ पर जो देखने को मिलेगा, आईएलडी हमें यहाँ पर जो देखने को मिलेगी वो हमें यहाँ पर कुछ इस वजह से देखने को मिलती है। दैट इज इसकी वैल्यू होती है हमारे पास that is A into B by L. What is A? A है हमारे पास ये थ्री मीटर, बी है हमारे पास कितना दैट इज टू मीटर, और हमारे पास ये जो टोटल जो लेंथ हमारे पास दैट इज क्यू से लेकर एल, सॉरी क्यू से लेकर हमारे पास एस, उसकी डिस्टेंस होती है हमारे पास that is L length, L length हम वहाँ पर उसको क्या बोलते हैं, उसको डिनोट करते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ हमारे पास अगर मैं इसके बारे में बात करूँ तो ए की वैल्यू कितनी हमारे पास, ए की वैल्यू है थ्री मीटर, बी की वैल्यू हमारे पास टू मीटर, और टोटल लेंथ हमारे पास कितना फाइव मीटर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो सिक्स डिवाइडेड बाय फाइव अगर मैं यहाँ पर करा तो यहाँ पर ये आईएलडी का ऑर्डिनेट कितना आ गया हमारे पास, अगर मैं यहाँ पर सिक्स डिवाइडेड बाय फाइव किया तो आईएलडी का ऑर्डिनेट कितना आ गया हमारे पास, ये आ गया हमारे पास दैट इज वन पॉइंट टू। इसकी वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास दैट इज वन पॉइंट टू आपको यहाँ पर देखने को मिली। तो सभी लोग यहाँ पर ध्यान रखेंगे कि हमारे पास अगर मैं सिर्फ क्यू से एस तक के बारे में बात कर रहा हूँ तो जो आईएलडी जो है इसका ऑर्डिनेट हमारे पास कितना आया, इसका ऑर्डिनेट आया हमारे पास दैट इज वन पॉइंट टू। अब यहाँ पर हमारे पास ओवरहैंग बीम है तो इसको आप क्या करिएगा, इसको आप यहाँ पर एक्सटेंड कर दीजिएगा। आप यहाँ पर क्या करिएगा, इसको आप यहाँ पर एक्सटेंड आप यहाँ पर कर देंगे इसमें से। सिमिलरली ये भी हमारे पास क्या आगे ओवरहैंग है तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको हम यहाँ पर एक्सटेंड कर देंगे हमारे पास इस वे से। हमने यहाँ पर क्या किया, इसको एक्सटेंड कर दिया हमने यहाँ पर इस वे से। अब मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पर मैं बोल रहा हूँ दिस पॉइंट इज व्हाट, मैं बोल रहा हूँ this point is x one, ठीक है। और मैं बोल रहा हूँ ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट कितना हमारे पास, this point is x two. तो यहाँ पर ये दोनों ऑर्डिनेट हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना पड़ेगा। ये जो एक्स वन जो है, ये एक्स वन का यहाँ पर ऑर्डिनेट की वैल्यू कितनी है, और ये जो एक्स टू जो है, इस एक्स टू की यहाँ पर ऑर्डिनेट की वैल्यू यहाँ पर आपको कितनी देखने को मिल रही है। This is what, this is I L D for bending moment at R. ये जो हमारे पास आईएलडी जो बन रहा है हमारे पास, this is the ILD for bending moment at R, ठीक है। तो अगर मैं एक्स वन के बारे में बात करूँ तो एक्स वन में कैसे फाइंड आउट करूंगा और एक्स टू की वैल्यू मैं यहाँ पर कैसे फाइंड आउट करूंगा, तो एक्स वन मैं यहाँ पर फाइंड आउट कर सकता हूँ। आप यहाँ पर क्या करिएगा, आप यहाँ पर ये जो दो ट्रायंगल हमें यहाँ पर जो देखने को मिल रहे हैं, this triangle and this triangle, ये दोनों ट्रायंगल हमारे पास क्या है, सिमिलर ट्रायंगल है। ये दोनों हमारे पास क्या है, सिमिलर ट्रायंगल है। तो यहाँ पर आप सभी लोग क्या करिएगा, ये दोनों ट्रायंगल को एक बार फिर से बता दे रहा हूँ कौन कौन से ट्रायंगल के बारे में बात कर रहा हूँ मैं। मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ this is the first triangle, ये वाला, ठीक है। और मैं दूसरा यहाँ पर इसके सेंटर से मैं यहाँ पर ले रहा हूँ that is right angle triangle जो आ रहा है हमारे पास। ये दोनों ट्रायंगल को मैं यहाँ पर सिमिलर क्या कर रहा हूँ, सिमिलर ट्रायंगल की प्रॉपर्टी से मैं यहाँ पर फाइंड आउट कर लूंगा कि यहाँ पर एक्स वन की वैल्यू कितनी आएगी। तो अगर मैं छोटे वाले ट्रायंगल के बारे में बात कर रहा हूँ तो इसका हमारे पास परपेंडिकुलर कितना हमारे पास, इसका परपेंडिकुलर है हमारे पास x1, base कितना हमारे पास दैट इज 1.5 मीटर। अगर मैं ये वाले ट्रायंगल के बारे में बात करूं तो परपेंडिकुलर कितना हमारे पास दैट इज 1.2 और बेस कितना हमारे पास, बेस हमारे पास दैट इज 3 मीटर। तो यहाँ से आप x1 को निकाल लीजिएगा, यहाँ से आप x1 को निकाल लीजिएगा तो वैल्यू कितनी हो जाएगी 1.2 point two into one point five divided by three. तो यहाँ से x1 की वैल्यू कितनी आएगी आप यहाँ से सॉल्व करके बता सकते हैं। x2 के बारे में बात कर रहा हूँ तो x2 भी हम क्या करेंगे यहाँ पर, x2 के बारे में बात करूँ तो ये वाला एक ट्रायंगल ले लेंगे हम यहाँ पर, और यहाँ पर हम एक ये वाला ट्रायंगल ले लेंगे। तो ये दोनों ट्रायंगल को क्या करेंगे हम यहाँ पर सिमिलर क्या करेंगे, हम यहाँ पर सिमिलर ट्रायंगल की प्रॉपर्टी से हम यहाँ पर इसको क्या करेंगे फाइंड आउट कर लेंगे। तो इसका परपेंडिकुलर कितना हमारे पास दैट इज x2, इस वाले ट्रायंगल का एक परपेंडिकुलर x2 है, बेस कितना हमारे पास दैट इज 1.5, और ये वाले ट्रायंगल का हमारे पास परपेंडिकुलर कितना हमारे पास दैट इज 1.2 और बेस कितना हमारे पास, बेस हमारे पास 2 मीटर। तो यहाँ से आप x2 क्या कर सकते हैं फाइंड आउट कर सकते हैं। यहाँ से आप x1 और x2 क्या कर सकते हैं फाइंड आउट कर सकते हैं। तो 3 अगर यहाँ पर अगर मैं 1.5 लिया तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास, इसकी वैल्यू आ जाएगी हमारे पास this will be equals to one by two, है ना। ये हमारे पास वन ज़ा टू ज़ा वन पॉइंट टू का हाफ कितना हो जाएगा हमारे पास, ये हो जाएगा हमारे पास दैट इज पॉइंट सिक्स. यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास, इसकी वैल्यू आ जाएगी हमारे पास point six into one point five अगर मैं करूँगा तो यहाँ पर point six into one point five अगर मैंने यहाँ पर किया तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास, point six into one point five अगर मैं यहाँ पर कर रहा हूँ तो फिफ्टीन सिक्स कितना होगा हमारे पास, <clears throat> ये हो जाएगा हमारे पास सेवेंटी फाइव नाइन्टी नाइन्टी मतलब इसकी वैल्यू आ जाएगी हमारे पास दैट इज़ पॉइंट नाइन. तो यहाँ पर हमने x1 और x2 की वैल्यू हमने यहाँ पर फाइंड आउट कर ली। और ये जो मैंने बनाया है, ये जो पूरा मैंने यहाँ पर जो डायग्राम जो मैंने यहाँ पर बनाया है, ये डायग्राम हमारे पास क्या है, ये डायग्राम है हमारे पास that is I L D for bending moment at R. ये जो यहाँ पर मैंने जो डायग्राम जो बनाया है, ये डायग्राम क्या है हमारे पास, this is the I L D for I L D for हमारे पास बेंडिंग मोमेंट एट आर आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। This is the I L D for bending moment at R आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो सभी लोग एक चीज़ यहाँ पर ध्यान देंगे, सभी लोग यहाँ पर एक चीज़ ध्यान देंगे। क्या बोला है मैंने, मैंने यहाँ पर बोला है कि हमारे पास आईएलडी के बारे में बात किया तो सबसे पहले आप यहाँ पर कभी भी ओवरहैंग बीम अगर रहा तो वहाँ पर पहले सिंपली सपोर्टेड जो बीम है आप उसका पहले बेंडिंग मोमेंट किसी भी पॉइंट पे आप यहाँ पर निकाल लीजिए। तो बेंडिंग मोमेंट कैसा बनता है हमारे पास, किसी भी पॉइंट के लिए एक ट्रायंगल बनेगा, जिस पॉइंट पे भी हम वहाँ पर बना रहे हैं उसका लेफ्ट वाला पोर्शन होगा हमारे पास ए, उसका राइट वाला पोर्शन होगा हमारे पास बी। टोटल हमारे पास सिंपली सपोर्टेड जो बीम होगी उसका लेंथ होगी हमारे पास दैट इज एल. तो जो ऑर्डिनेट आएगा that will be equals to A into B by L. A की वैल्यू थ्री, बी की value two divided by L. Total हमारे पास क्यू से लेकर एस तक की डिस्टेंस कितनी हमारे पास दैट इज सिक्स, सॉरी फाइव।
तो ये हो जाएगा हमारे पास this will be equals to three into two divide by five, मतलब ऑर्डिनेट कितना हमारे पास वन पॉइंट टू। अब यहाँ पर जो भी हमारे पास आईएलडी बना है सिंपली सपोर्टेड का, जो भी हमारे पास यहाँ पर ओवरहैंग है उसको हम क्या कर देंगे, एक्सटेंड कर देंगे। इसी ट्रायंगल को हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम एक्सटेंड कर देंगे। तो ये हमारे पास कंप्लीट क्या बना हमारे पास, ये कंप्लीट बना हमारे पास that is ILD at a particular point, कौन सा, that is are के लिए हमारे पास ये आईएलडी बन गया। यहाँ तक सभी को क्लियर है, किसी कोई डाउट तो नहीं है यहाँ पर? चलिए तो ये हमारे पास बन गया। अब क्या बोल रहा है क्वेश्चन में, यहाँ पर देखेगा आईएलडी मैंने यहाँ पर बना दिया है। क्वेश्चन में बोल रहा है यहाँ पर the maximum negative bending moment यहाँ पर पूछा गया, the maximum negative bending moment आपको यहाँ पर पूछा गया है that occurs at the point R. तो हमने बेंडिंग मोमेंट एट आर के लिए हमने यहाँ पर आईएलडी बना दिया। बोल रहा है एक यूडीएल आपको यहाँ पर लगाना है, कितने हमारे पास इंटेंसिटी का, that is 50 kilo newton per metre, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या बोल रहा हूँ कि हमारे पास ये मैंने यहाँ पर आईएलडी तो यहाँ पर मैंने बना दिया। अब बोल रहा है हमारे पास क्या है, हमारे पास यूडीएल लगाना है, हमें यूडीएल हमें लगाना है जिसकी इंटेंसिटी कितनी हमारे पास, इंटेंसिटी हमारे पास that is 50 kilo newton पर हमारे पास मीटर। अब बोल रहा है कि हमें बेंडिंग मोमेंट एट आर के लिए, कौन से वाले बेंडिंग मोमेंट के लिए निकालने के लिए बोल रहा है हमारे पास maximum maximum negative maximum negative bending moment के लिए हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना है। मैक्सिमम नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट के लिए क्या करना है, हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना है। तो देखो यहाँ पर इस आईएलडी में अगर आप देखोगे तो नेगेटिव पोर्शन कहाँ कहाँ पर आ रहा है हमारे पास, नेगेटिव हमारे पास ये ये वाला ट्रायंगल बन रहा है हमारे पास, और एक हमारे पास ये वाला ट्रायंगल बन रहा है, और बाकी ये वाला कैसा हमारे पास, ये वाला हमारे पास पॉजिटिव है। तो अगर मुझे मैक्सिमम नेगेटिव चाहिए यहाँ पर हमारे पास मैक्सिमम नेगेटिव अगर मुझे यहाँ पर वैल्यू चाहिए तो मैं यूडीएल कहाँ लगाऊंगा, यूडीएल को मैं लगाऊंगा जहाँ जहाँ पर हमारे पास क्या आ रहा है, जहाँ जहाँ पे हमारे पास नेगेटिव हमारे पास क्या हो रहा है, ट्रायंगल हमें यहाँ पर नेगेटिव हमारे पास ऑर्डिनेट आ रहे हैं, उसी के ऊपर क्या करूंगा मैं यहाँ पर यूडीएल में यहाँ पर प्लेस कर दूंगा। उसी के ऊपर मैं क्या करूंगा, यहाँ पर मैं यूडीएल को प्लेस कर दूंगा। अब याद रखिएगा कभी भी हम यहाँ पर मैक्सिमम नेगेटिव कोई भी हम यहाँ पर आ, हम यहाँ पर स्ट्रेस फंक्शन को जब भी फाइंड आउट करते हैं तो अगर यूडीएल लगा है तो यूडीएल का हमारे पास इंटेंसिटी इनटू क्या होगा हमारे पास, इंटेंसिटी इनटू होगा हमारे पास that is area of area of ILD under UDL, that is area of ILD under under UDL, ठीक है, that is intensity into area of ILD ILD under UDL. तो हमारे पास इंटेंसिटी कितनी हमारे पास, इंटेंसिटी हमारे पास है, अगर मैं यहाँ पर इंटेंसिटी के बारे में बात कर रहा हूँ तो इंटेंसिटी कितनी हमारे पास, इंटेंसिटी हमारे पास है that is इंटेंसिटी हमारे पास 50 की, एरिया हमें यहाँ पर निकालना है, तो दो एरिया हमें यहाँ पर निकालने हैं, कौन कौन से, पहला एरिया हमारे पास होगा ये वाला, ठीक है, पहला एरिया होगा हमारे पास ये वाला, ये वाला एरिया होगा, दूसरा एरिया होगा हमारे पास ये वाला, ठीक है, दूसरा एरिया होगा हमारे पास ये वाला। तो ये दोनों का अगर मैं यहाँ पर एरिया अगर मैं फाइंड आउट करना चाहता हूँ, ये दोनों का अगर मैं यहाँ पर एरिया फाइंड आउट करना चाहता हूँ, मतलब ये वाला हमारे पास शेडेड रीजन पहला वाला और ये वाला आ गया हमारे पास दूसरा वाला, यहाँ पर शेडेड रीजन आपको यहाँ पर देखने को मिला। तो ये हो जाएगा हमारे पास, this will be equals to value कितनी आ जाएगी हमारे पास, तो मैं हटा दे रहा हूँ, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी हमारे पास, पहले वाले का एरिया कितना हो जाएगा हमारे पास, ट्रायंगल है तो ये हो जाएगा हाफ, बेस कितना हमारे पास, बेस है हमारे पास दैट इज 1.5, हाइट कितनी हमारे पास, हाइट हमारे पास माइनस पॉइंट सिक्स है ना, नेगेटिव में यहाँ पर ऑर्डिनेट आ रहा है, तो ये आ रहा है हमारे पास दैट इज माइनस पॉइंट सिक्स आपको यहाँ पर देखने को मिला। दूसरे वाले ट्रायंगल के बारे में बात करूँ, अगर मैं दूसरे वाले ट्रायंगल के बारे में बात करूँ तो इसका एरिया कितना हो जाएगा हमारे पास, that is half into base कितना हमारे पास, बेस अगेन है हमारे पास दैट इज 1.5, और यहाँ पर परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी हमारे पास, दैट इज माइनस पॉइंट नाइन आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर मैक्सिमम नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट के बारे में बात कर रहा हूँ तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, इसकी यहाँ पर वैल्यू कितनी हो जाएगी, मैक्सिमम नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट के बारे में बात कर रहा हूँ तो इसकी वैल्यू यहाँ पर कितनी आ जाएगी, इसकी वैल्यू यहाँ पर कितनी आ जाएगी, सभी लोग भाई यहाँ पर इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर इसकी जो वैल्यू आएगी हमारे पास वो कितनी आ रही है हमारे पास, दैट इज 56 पॉइंट, इसकी वैल्यू आ रही है हमारे पास 56 point minus fifty six point two five kilo newton metre आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर हमारे पास जो आंसर आएगा हमारे पास that is option A is correct. यहाँ पर अगर मैं बात करूँ हमारे पास तो इस क्वेश्चन के लिए हमारे पास ऑप्शन ए जो रहेगा that will be correct, option A will be the right answer, option A will be the right answer, option A will be the right answer. Clear है यहाँ तक सभी को? चलिए आते हैं यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला कि हमारे पास stiffness matrix of a beam element is given as that is two E I by L two one one two. Then बोला द फ्लेक्सिबिलिटी मैट्रिक्स आपसे यहाँ पर पूछा गया, ठीक है। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि हमारे पास ये स्टिफनेस मैट्रिक्स यहाँ पर गिवन है, ये हमारे पास क्या है, this is the stiffness matrix. बोला आप यहाँ पर ये चारों में से आप बताइएगा कि फ्लेक्सिबिलिटी मैट्रिक्स कौन सा होगा, ठीक है। तो बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं पूछा है यहाँ पर, एकदम आसान सा क्वेश्चन है, याद रखिएगा हमेशा कि हमारे पास फ्लेक्सिबिलिटी जो मैट्रिक्स होता है वो क्या होता है हमारे पास, दैट इज स्टिफनेस मैट्रिक्स का इनवर्स होता है, ठीक है। फ्लेक्सिबिलिटी मैट्रिक्स के बारे में बात कर रहा हूँ तो ये होता है हमारे पास दैट इज स्टिफनेस मैट्रिक्स का क्या होता है हमारे पास, इनवर्स होता है। तो अगर मैं यहाँ पर स्टिफनेस मैट्रिक्स के बारे में बात कर रहा हूँ तो इसकी वैल्यू कितनी गिवन है हमारे पास, इसकी वैल्यू गिवन है हमारे पास that is two E I by L, in bracket क्या है हमारे पास, दैट इज सॉरी इन हमारे पास मैट्रिक्स क्या है हमारे पास, that is two one one two.
हमें क्या करना है, इसका इनवर्स फाइंड आउट करना है। हमें यहाँ पर क्या करना है, इसका हमें यहाँ पर इनवर्स को हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना है। जो भी हमारे पास मैट्रिक्स यहाँ पर बनेगा वही क्या होगा हमारे पास, that will be the flexibility matrix. तो अगर मैं इसके इनवर्स के बारे में बात करूँ तो इसका इनवर्स का हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है, इसका इनवर्स का फॉर्मूला होता है हमारे पास, ये होता है हमारे पास that is adjoint of A, ये होता है हमारे पास that is adjoint of A divided by हमारे पास क्या होता है डिटर्मिनेंट ऑफ ए। या फिर अगर मैं मैट्रिक्स के बारे में बात कर रहा हूँ, स्टिफनेस मैट्रिक्स के बारे में बात करूँ तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, this will be equals to one upon determinant of K into क्या होता है हमारे पास that is adjoint of adjoint of K के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर इसको फाइंड आउट करना रहेगा, ठीक है। हमें यहाँ पर इसको क्या करना पड़ेगा, फाइंड आउट करना पड़ेगा। चलिए तो हम यहाँ पर के इनवर्स को क्या करते हैं, हम यहाँ पर फाइंड आउट करके देखते हैं। हम यहाँ पर के इनवर्स को क्या करेंगे, हम यहाँ पर फाइंड आउट करके देखेंगे। तो अगर मैं के के बारे में बात करूँ, एक बार फिर से लिख ले रहा हूँ, this will be equals to two E I by L, है ना। मैट्रिक्स क्या है हमारे पास टू वन वन टू, ठीक है। मैट्रिक्स है हमारे पास this is two one one. तो अगर मैं यहाँ पर इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दिया ये कितना हो जाएगा हमारे पास, this will be equals to four E I by L, ये हो जाएगा हमारे पास this will be equals to two E I by L, ये हो जाएगा हमारे पास again two E I by L, और ये हो जाएगा हमारे पास that will be equals to four E I by L, ठीक है। तो ये आगे हमारे पास दिस इज द हमारे पास के मैट्रिक्स आपको यहाँ पर देखने को मिला, स्टिफनेस मैट्रिक्स आपको यहाँ पर इस वे से देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर मुझे के इनवर्स फाइंड आउट करना है। सबसे पहले मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, डिटर्मिनेंट ऑफ के को मैं यहाँ पर फाइंड आउट करूँगा। सबसे पहले मैं यहाँ पर क्या करूँगा, डिटर्मिनेंट ऑफ के को मैं यहाँ पर फाइंड आउट करना चाहता हूँ। तो डिटर्मिनेंट क्या होगा हमारे पास कि ये दोनों को मल्टीप्लाई कर देना, ये दोनों को मल्टीप्लाई कर देना माइनस ये दोनों को मल्टीप्लाई कर देना, ठीक है। तो यहाँ पर ये दोनों हमारे पास इसको अगर मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो फोर फोर का कितना हो जाएगा हमारे पास, ये हो जाएगा हमारे पास सिक्सटीन और ये हो जाएगा हमारे पास that is E I by L का होल स्क्वायर, ठीक है। ये हो जाएगा हमारे पास ई आई बाई एल का होल स्क्वायर माइनस अगर मैं करूँगा तो टू टू ज़ा कितना हो जाएगा हमारे पास, ये हो जाएगा हमारे पास दैट इज़ फोर और इसको भी मैंने मल्टीप्लाई किया तो ये हो जाएगा हमारे पास will be E I by L का हमारे पास क्या हो जाएगा होल स्क्वायर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास, वैल्यू आ जाएगी हमारे पास ई आई बाई एल के होल स्क्वायर को मैंने कॉमन ले लिया, सिक्सटीन माइनस फोर किया तो हमारे पास आंसर आया that is twelve E I by L का होल स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पर मुझे क्या फाइंड आउट करना है, मैंने यहाँ पर ये पहला वाला टर्म फाइंड आउट कर लिया। अब मैं यहाँ पर क्या फाइंड आउट कर रहा हूँ, मुझे यहाँ पर एडजॉइंट ऑफ, मुझे यहाँ पर के को फाइंड आउट करना है, मुझे यहाँ पर एडजॉइंट ऑफ के को क्या करना है, फाइंड आउट करना है। हमेशा याद रखिएगा जब भी टू क्रॉस टू का हमारे पास मैट्रिक्स होगा, अगर आप लोग का मैथ्स नहीं भी हुआ है तो आप लोग सभी लोग थोड़ा वेट करिएगा। सबसे पहला चैप्टर मैथमेटिक्स में आप लीनियर अलजेब्रा पढ़ोगे तो वहाँ पर इस प्रॉपर्टी के बारे में पढ़ोगे कि कभी भी हमारे पास टू बाई टू का हमारे पास जब भी मैट्रिक्स होता है तो इसका जो एडजॉइंट के बारे में बात करूँगा तो ये होता है हमारे पास कि ये दोनों को हम क्या करेंगे, आपस में इसकी पोजीशन को यहाँ पर चेंज कर लेते हैं। एडजॉइंट के बारे में बात कर रहा हूँ तो हमारे पास पोजीशन को चेंज किया तो यहाँ पर दोनों सेम पोजीशन है तो दोनों की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, ये हो जाएगी हमारे पास four E I by L और four E I by L, और ये दोनों जो है हमारे पास टर्म, ये दोनों अपनी पोजीशन में ही रहेंगे but with negative sign, but with हमारे पास क्या होंगे, नेगेटिव साइन आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो ये प्रॉपर्टी होती है, इसको आप हमेशा याद रखिएगा, ये प्रॉपर्टी होती है जिसको आप हमेशा क्या करेंगे, याद रखेंगे। तो मैं बोल रहा हूँ हमारे पास अगर मैं के इनवर्स के बारे में बात करूँ तो हमारे पास के इनवर्स का, के इनवर्स का हमारे पास फॉर्मूला क्या हमारे पास, that is adjoint of K divided by क्या हमारे पास, that is determinant of K आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। Adjoint of K divided by determinant of K आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो एडजॉइंट ऑफ के के बारे में बात करूँ तो इसकी वैल्यू कितनी है हमारे पास, इसकी वैल्यू आ रही है हमारे पास ये वाली, और डिटर्मिनेंट ऑफ के के बारे में बात करूँ तो इसकी वैल्यू कितनी आ रही है हमारे पास, ये वैल्यू आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, ये वाली वैल्यू आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। चलिए आते हैं यहाँ पर, यहाँ पर आते हैं तो हमारे पास, इसको मैं यहाँ पर मिटा रहा हूँ, ठीक है। तो अगर मैं के इनवर्स अगर मैं फाइंड आउट करना चाहता हूँ, के का इनवर्स अगर मैं फाइंड आउट करना चाहता हूँ तो ये हो जाएगा हमारे पास that is adjoint of K divided by determinant of K. Adjoint of K की वैल्यू कितनी है हमारे पास, ये वाली value I that is four E I by L, four E I by L, और ये दोनों क्या है हमारे पास माइनस माइनस में आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो ये आ रहा है हमारे पास that is four E I by L, ये भी आया हमारे पास that is four E I by L, इसकी वैल्यू आ रही है हमारे पास that is minus two I by L, इसकी भी वैल्यू आ रही है हमारे पास that is minus two E I by L. क्या है हमारे पास मैट्रिक्स किसका हमारे पास एडजॉइंट का। डिटर्मिनेंट के बारे में बात करूं अगर मैं तो डिटर्मिनेंट की वैल्यू कितनी आ रही है हमारे पास, डिटर्मिनेंट की वैल्यू आ रही है हमारे पास that is twelve E I by L का होल स्क्वायर, इसकी वैल्यू आ रही है हमारे पास that is twelve E I by L का होल स्क्वायर। तो यहाँ से क्या करिएगा आप, यहाँ से कॉमन ले लीजिए, ठीक है, यहाँ से आप क्या कर लीजिए, यहाँ से आप कॉमन ले लीजिए। तो टू एक कॉमन निकल रहा है और ई आई बाई एल यहाँ पर कॉमन निकल रहा है, तो ये हो जाएगा हमारे पास this will be equals to two E I by L यहाँ पर कॉमन निकल रहा है। बचा क्या हमारे पास, बचा हमारे पास that is to, अंदर क्या बचा हमारे पास माइनस वन, यहाँ पर बचा माइनस वन, और ये कितना आ रहा है हमारे पास, ये आ रहा है हमारे पास टू डिवाइडेड बाय कितना आ रहा है हमारे पास that is twelve E I by L का हमारे पास क्या आ रहा है होल स्क्वायर आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ई आई बाई एल और ये वाला स्क्वायर यहाँ पर क्या हो गया हमारे पास कैंसिल, और ये टू और सिक्स क्या हो गया यहाँ पर हमारे पास देखने को मिला, ठीक है। तो वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास, एल ऊपर आ जाएगा, नीचे क्या आ जाएगा हमारे पास that is six E I. तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ऑप्शन बी यहाँ पर आपको सेम आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। ऑप्शन हमारे पास जो बी जो आएगा हमारे पास, बी हमारे पास यहाँ पर सेम देखें that is L upon six E I in bracket two minus one minus one और टू, है ना। इसके बाद वाला स्टेप आपको यहाँ पर ऑप्शन बी ही आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो option B is the right answer, ठीक है, option B is the right answer. सभी लोगों को क्लियर है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू। आते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री में, ठीक है। एक बार क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ पर रीड करिएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ पर बोला है for M twenty five concrete, है ना। चलो एक एक करके हम यहाँ पर डेटा नोट करते चले जाते हैं।
बोला है हमारे पास for M twenty five concrete, मतलब एफ सी के की वैल्यू कितनी हमारे पास, that is twenty five mega pascal. बोला with creep coefficient of one point five, theta की वैल्यू कितनी हमारे पास, थीटा की वैल्यू हमारे पास one point five. The long term static modulus of elasticity, ठीक है, हमें यहाँ पर इलास्टिसिटी ऑफ, यहाँ पर यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी या फिर मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना है, बट कौन सा हमारे पास लॉन्ग टर्म वाला हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना है as per the provisions of I S four five six two thousand. तो यहाँ पर long term modulus of elasticity का फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, इसका फॉर्मूला होता है हमारे पास that is short term modulus of elasticity of concrete divided upon divided by one plus theta के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है। And as per I S four five six two thousand हमारे पास ई सी की जो वैल्यू होती है, ई सी की वैल्यू कितनी होती है हमारे पास, ये होती है हमारे पास that is five thousand under root of F C K, इसकी वैल्यू होती है हमारे पास that is five thousand under root of F C K divided by कितना आ रहा है हमारे पास, डिवाइडेड बाय आ रहा है हमारे पास that is one plus theta आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, डिवाइडेड बाय आ रहा है हमारे पास that is one plus theta आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास, इसकी वैल्यू आ जाएगी हमारे पास that is five thousand under root of twenty five divided upon one plus theta की वैल्यू कितनी आ रही है हमारे पास, थीटा की वैल्यू यहाँ पर गिवन है that is one point five, तो ये हो जाएगा हमारे पास this will be equals to one plus one point five के बराबर यहाँ पर गिवन है। इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, इसकी वैल्यू हो जाएगी हमारे पास that is five thousand into five divided by two point five, divided by कितना हो जाएगा हमारे पास that is two point five. तो long term modulus of elasticity के बारे में बात करूँ अगर मैं, तो इसकी वैल्यू कितनी आ रही है हमारे पास that is twenty five thousand divided by two point five, twenty five thousand divided by कितना आ रहा है हमारे पास that is two point five आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो हमारे पास आंसर कितना आ जाएगा हमारे पास, आंसर आ जाएगा हमारे पास twenty five thousand divide by two point five, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा this will be equals to ten thousand. इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, this will be equals to ten thousand mega pascal आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इसकी वैल्यू आ जाएगी हमारे पास that will be equals to ten thousand mega pascal आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर ध्यान में क्या रखना है, यहाँ पर ध्यान में रखना है हमारे पास ये वाला फॉर्मूला ईसीएल का, हमारे पास ये वाला जो फॉर्मूला है इसको आप क्या करेंगे यहाँ पर आप ध्यान में रखेंगे, इसको आप यहाँ पर क्या करेंगे ध्यान में रखेंगे। डन, क्लियर है सभी को यहाँ तक? आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में। क्वेश्चन नंबर फोर हमारे पास क्वेश्चन नंबर फोर अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपके पास पूछा गया है एन आर सी शॉर्ट कॉलम यहाँ पर बोला गया, ठीक है। यहाँ पर क्या बोला गया हमारे पास, एंड हमारे पास रीइंफोर्स्ड हमारे पास कौन सा है, शॉर्ट कॉलम, मतलब हमारे पास ये आरसीसी का क्वेश्चन है। इसमें से पूछा गया हमारे पास, ये पूछा गया हमारे पास डिज़ाइन ऑफ कंप्रेशन मेंबर, या फिर हम बोल सकते हैं दैट इज कॉलम से हमारे पास क्या हुआ है, ये हमारे पास क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया। तो ये क्वेश्चन को एक बार अच्छे से रीड करिए। क्वेश्चन में बोला गया हमारे पास, क्वेश्चन में बोला गया है कि यहाँ पर आपके पास ए आरसी शॉर्ट कॉलम बोला गया है हमारे पास विथ हमारे पास दैट इज यहाँ पर क्रॉस सेक्शन गिवन है कितना, 300 बाय 300 का यहाँ पर क्रॉस सेक्शन आपके पास गिवन है। और बोला है हमारे पास ग्रेड कितना है, M twenty grade of concrete है। यहाँ पर बोला है हमारे पास M twenty grade of concrete है। और यहाँ पे बोला गया हमारे पास चार नंबर और हमारे पास 20 एम एम डायमीटर के लॉन्गिट्यूडनल बार्स है, मतलब चार हमारे पास क्या है यहाँ पर 20 एम एम के यहाँ पर हमारे पास लॉन्गिट्यूडनल बार्स हैं, जिसका ग्रेड कितना है हमारे पास, जिसका ग्रेड है हमारे पास that is F E four one five, जिसका ग्रेड हमारे पास that is F E four one five हमारे पास गिवन है। बोला it is under the action of a concentric axial compressing load, ठीक है। इसको आप ये वाले स्टेटमेंट को आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर क्या बोला गया हमारे पास, बोला गया हमारे पास कंसेंट्रिक हमारे पास क्या है, एक्सियल कंप्रेसिव लोड हमारे पास क्या हो रहा है यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। बोल रहा है ignoring the reduction in the area of the concrete due to steel, the ultimate axial load carrying capacity आपसे यहाँ पर पूछी गई है। आपसे यहाँ पर क्या पूछा है, आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि अल्टीमेट लोड कैरिंग कैपेसिटी की वैल्यू आपसे यहाँ पर पूछी गई है। तो अगर मैं यहाँ पर अल्टीमेट लोड कैरिंग कैपेसिटी के बारे में बात कर रहा हूँ तो यहाँ पर पीसीआर का आप यहाँ पर सिर्फ एक फॉर्मूला आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। यहाँ पर हमारे पास अल्टीमेट लोड कैरिंग कैपेसिटी के बारे में बात कर रहा हूँ तो इसकी वैल्यू कितनी होती है हमारे पास, इसकी वैल्यू होती है हमारे पास that is point four five F C K into area of concrete plus point point seven five F Y into A S C आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, इंटू आपको यहाँ पर area of steel in compression आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। हमारे पास क्या हो रहा है यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा, हमारे पास बोला है कंसेंट्रिक हमारे पास एक्सियल लोड यहाँ पर कंसीडर करने के लिए बोला है। हमारे पास कंप्रेसिव लोड कैसा है हमारे पास प्रॉपर यहाँ पर क्या आ रहा है हमारे पास एक्सियल लोड आपको यहाँ पर कंसेंट्रिक एक्सियल लोड आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। हमारे पास ये वाली जो वैल्यू जो आ रही है हमारे पास, आप यहाँ पर पॉइंट फोर और पॉइंट हमारे पास सिक्स सेवन वाला फॉर्मूला आप यहाँ पर यूज नहीं करेंगे, ठीक है। पॉइंट फोर और पॉइंट सिक्स सेवन वाला फॉर्मूला आप यहाँ पर यूज नहीं करेंगे। तो यहाँ पर अगर मैं इसकी वैल्यू अगर मैं लिखूँ तो कितना हो जाएगा हमारे पास, this will be equals to point four five F C K की वैल्यू कितनी हमारे पास, that is twenty एरिया ऑफ कंक्रीट कितना है हमारे पास, एरिया ऑफ कंक्रीट के बारे में बात करूँ तो ये गिवन है हमारे पास दैट इज 300 इंटू 300 है ना, माइनस हम यहाँ पर एएससी करते हैं, लेकिन हमारे पास बोला है इग्नोर करना है क्या हमारे पास, that is the reduction in the area. Basically हमारे पास ये वाला जो एरिया है this is the gross area, ये क्या होता है हमारे पास, this is the gross area. लेकिन बोला है हमारे पास ग्रॉस एरिया को आप यहाँ पर एरिया ऑफ कॉन्क्रीट आप यहाँ पर अज्यूम कर लीजिएगा, आप वहाँ पर डिडक्ट मत करिएगा एरिया ऑफ स्टील। प्लस ये हो जाएगा हमारे पास point seven five into F Y की वैल्यू कितनी हमारे पास, ये हमारे पास that is four one five into area of steel कितना हमारे पास, that is four number of, ये हमारे पास four into five by four into हमारे पास क्या है दैट इज ट्वेंटी का स्क्वायर। ये हमारे पास है four into five by four into twenty का स्क्वायर। तो यहाँ पर आप इसको सॉल्व करके बताएंगे हमारे पास, हमारे पास अल्टीमेट लोड कैरिंग कैपेसिटी हमारे पास कितनी आ रही है। यहाँ पर हमारे पास अल्टीमेट लोड कैरिंग कैपेसिटी यहाँ पर आपको कितनी देखने को मिल रही है, अल्टीमेट लोड कैरिंग कैपेसिटी यहाँ पर आपको कितनी देखने को मिलेगी। तो समवेयर अराउंड ये हमारे पास की जो वैल्यू आएगी हमारे पास दैट इज 1200 के आसपास यहाँ पर आपको इसकी वैल्यू देखने को मिलेगी। इसकी जो वैल्यू आएगी हमारे पास समवेयर अराउंड 1200 के आसपास आपको यहाँ पर इसकी वैल्यू देखने को मिलेगी। 1200 के आसपास आपको यहाँ पर इसकी वैल्यू देखने को मिलेगी। ठीक है, ये क्या हमारे पास this is the ultimate load carrying capacity के बारे में बात किया, तो हमारे पास इस वजह से हमारे पास क्या हो रहा है, इसका आंसर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। सभी को क्लियर है यहाँ तक? इसको आप यहाँ पर नोट डाउन कर सकते हैं। जितने भी स्टूडेंट यहाँ पर बने होंगे सभी लोग ध्यान रखिएगा कि आप लोग यहाँ पर हमारा जो ऐप है इसको डाउनलोड करना मत भूलिएगा। ठीक है, ये जो ऐप है हमारे पास, ये वाला ऐप को आप यहाँ पर डाउनलोड करना मत भूलिएगा, क्योंकि आपके पास इस ऐप में अगर आप यहाँ पर देखोगे तो ये जो ऐप जो है हमारे पास सारे फीचर्स मैं यहाँ पर बता देता हूँ आप लोग को कि यहाँ पर आपको ऐप में आपके पास आप डेली आप यहाँ पर फ्री क्विज भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि आप यहाँ पर डेली अभी जैसे सेशन में आप यहाँ पर क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर रहे थे वैसे ही आपको यहाँ पर डेली आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छे लेवल पे आपको यहाँ पर क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें अगर आप उसको सॉल्व कर रहे हो तो जितने भी आप सही आंसर दोगे उतना वहाँ पर आपके पास कॉइन्स क्या होंगे आपके वहाँ पर बनते चले जाएंगे। एंड बाद में जाके वो कॉइन्स को आप रिडीम भी कर सकते हो। अगर आप कोई भी यहाँ पर कोर्स या फिर बुक्स वगैरह कुछ भी परचेस कर रहे हो तो उसको आप वहाँ पर उस कॉइन को क्या कर सकते हैं, आप वहाँ पर उसको रिडीम कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छे लेवल पे आपको यहाँ पर पीडीएफ भी आपको यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट में आप यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं, जो भी कंटेंट का रहेगा। और अगर मैं बात करूँ यहाँ पर आपके पास फ्री में आप यहाँ पर ई बुक्स वगैरह भी क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पर इसको डाउनलोड कर सकते हैं। एंड जितने भी स्टूडेंट यहाँ पर हैं सभी लोग को मैं यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि हमारे पास बैच ई यहाँ पर लॉन्च हो गया, ठीक है। यहाँ पर हमारा जो बैच ई जो है, बैच ई यहाँ पर लॉन्च हो गया, तो सारे स्टूडेंट्स सारे स्टूडेंट यहाँ पर बैच ई में यहाँ पर एनरोल कर लीजिएगा। एनरोल हमारे पास ये जो सब्जेक्ट है that is reinforce cement concrete, ये यहाँ पर क्या हो गया हमारे पास स्टार्ट हो गया है। और हमारे पास जो कोड जो है दैट इज़, अगर आप ये वाला कोड यूज़ कर लोगे तो आपको वहाँ पर मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट जो रहेगा वो आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो सारे लोग ये वाला हमारे पास कोड यूज़ कर लीजिएगा और बैच ई में रजिस्टर कर लीजिएगा। मैं आप लोगों को बता रहा हूँ अक्टूबर एंड तक आप लोग का कंप्लीट सिलेबस यहाँ पर हम कवर कराएंगे। और दूसरी चीज़ अगर मैं यहाँ पर बात करूँ उसके बाद आपको सफिशिएंट अमाउंट ऑफ टाइम आपको वहाँ पर देखने को मिलेगा, जहाँ पर आप अपना रिवीजन और टेस्ट सीरीज की तरफ आगे मूव ऑन कर सकते हैं। एक और चीज़ अगर मैं बात करूँ तो हमारे पास जितना प्राइस आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा आप कम्पीट कर लीजिएगा। हमारे पास जो बड़ी बड़ी यहाँ पर जो हमारे पास टाइकून्स जो है, जहाँ पर जो कोर्स कोर्स की जो फीस जो चार्ज करती है, हम वहाँ पर उसमें से हम यहाँ पर सेवन या एट टाइम्स वहाँ पर क्या होता है हमारे पास कोर्स की फ़ीस आपको वहाँ पर देखने को मिलेगी। लेकिन यहाँ पर सबसे मोस्ट अफोर्डेबल एजुकेशन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। और मैं आपको बिलीव करता हूँ, यहाँ पर मैं आपको ट्रस्ट दिलाना चाहता हूँ, प्रॉमिस करता हूँ कि आप हमारे नोट्स को बाकी सारे नोट्स के साथ एक बार कंपेयर कर लीजिएगा, ठीक है। जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर एनरोल कर चुके हैं एक बार वहाँ से उनका फीडबैक ले लीजिएगा और एक बार ना उनके नोट्स को गो थ्रू करिएगा। और जो भी आप लोग बड़े बड़े कोचिंग या फिर छोटे मोटी कोचिंग जहाँ पर भी आप लोग पढ़ते हैं, एक बार नोट्स को आप लोग वहाँ पर रिलेट कर लीजिएगा। मैं बता रहा हूँ हमारे नोट्स आपको एट पार आपको वहाँ पर देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो सारे स्टूडेंट यहाँ पर कोर्स को यहाँ पर एनरोल कर सकते हैं और हमारे साथ अपनी गेट की जो जर्नी है उसको बहुत अच्छे लेवल पे आप यहाँ पर यहाँ पर आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। एंड जितने भी स्टूडेंट यहाँ पर आए सभी लोग हमारे जो चैनल है इसको यहाँ पर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और हमारे साथ डेली यहाँ पर बने रहिएगा। आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छे लेवल पे हम यहाँ पर कंटेंट आपको प्रोवाइड करते चले चले जाएंगे। जितना भी हो सके आप अपना प्यार और अपना सपोर्ट यहाँ पर हमारे साथ बनाए रखिएगा, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं अपन नेक्स्ट सेशन में। Bye bye everyone, take care, see ya.